हलो गाईज के हाल चला आप सभी का वेलकम टो ने वीडियो अगर आप चानल पे नहीं हैं तो सबसे पहले चानल को किजिए सब्सक्राइब तो चलिए अब हम आज की वीडियो को करते हैं शुरू आज हम आपको पताने जा रहे हैं बीफार्मेसी कोर्स के बारे में इसकी अड्मिशन के बारे में तो सबसे पहले इसके लिए इलिजिबिल्टी बता देते हैं जो आपको इसमें अड्मिशन के लिए चाहिए होगी तो B-Pharmacy में अडमिशन के लिए आपको प्लस टू होनी चाहिए Medical या Non-Medical और इसके लिए Compulsory Subjects हैं जैसे आप सक्रीन पे देख रहे हैं Physics, Chemistry और Biology और Mathematics में से एक और अगर हम B-Pharmacy कोर्स की Duration के बार में बात करें तो यह 4 years का कोर्स है और इसमें semester wise exams होते हैं हर एक 6 months के बाद तो चलिए अब हम आपको Baba Freed University of Health Sciences में B-Pharmacy का admission process पताते हैं तो सबसे पहले वहाँ पर admission के लिए application form रिलीज होते हैं और उनकी application fees है 3500 रुपीस और यह लगबग mid-July के बाद रिलीज हो जाते हैं और अगस्त के starting तक close हो जाते हैं और उसके 15 days के round later on counseling होती है वहाँ पर Baba Freed University के UiPSR में University Institute of Pharmaceutical Science and Research और counseling के बाद students के admission होती है उनके marks के basis पे plus two में और वहाँ पे सिरफ four major subjects के marks account होते हैं physics, chemistry bio और maths में से एक और English और अगर आपको वहाँ पे admission के लिए और ज़्यादे information चाहिए तो आप Baba Freed University की official website भी check कर सकते हैं और अगर हम वहाँ पे इसकी fees के बार में बात करें तो वहाँ पे इसकी first year की fees है 48,200 रूपीस और इसकी वहाँ पे four years की total fees है 1,34,000 रूपीस तो यह थी हमारी आज की वीडियो वी फार्मेसिक एडमिशन के रिलेटेड बाबा फ्रेज उनिवेस्टी में अगर आपको वह अच्छी लगे वीडियो तो वह इसको लाइक और शेयर जुरूर कीज़ें